Hello friends, you are welcome to all of you in RVA STUDY online centre. आज हम आप लोगों के लिए एक बहुत ही रोचक और दिलचस्प INS विक्रांत के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसके भारत के नेवी में शामिल हो जाने से चाइना और पाकिस्तान का भी धड़कन तेज हो गया। आप लोग को मालूम है इसकी इतनी खासियत है और इतनी बेस्ट इसका टेक्निक है कि चाइना और पाकिस्तान भी आज घबरा चुका है। ठीक है, तो हम लोग आज क्या कर रहे हैं, इसके खोज पर चल रहे हैं, इसके रिसर्च पर चल रहे हैं कि आखिर आईएनएस विक्रांत में क्या खासियत है, क्या खूबी है कि इससे चाइना और पाकिस्तान भी डरता है। चलिए ठीक है, आज हम लोग शुरू कर रहे हैं बहुत ही भयानक कहानी। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं आईएनएस विक्रांत। ये बनना चालू हुआ 2009 ईस्वी में और आज 13 साल हो गया बनते हुए, और 2 सितंबर 2022 को भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, नरेंद्र दामोदर दास मोदी ने भारत के नेवी में आईएनएस विक्रांत को शामिल किया। याद है कितने तारीख को? 2 सितंबर 2022 ईस्वी को शामिल किया और 2009 ईस्वी में बनना चालू हुआ। क्या आपको इससे यह लगता है कि आईएनएस विक्रांत नया है? नहीं, भारत के नेवी को यह बहुत दिनों से सर्विस दे रहा है। ऐसे आईएनएस विक्रांत है, आईएनएस विक्रांत है। चलिए ठीक, एक कहानी हम लोग समझते हैं पाकिस्तान, भारत पाकिस्तान युद्ध का, जो कि 1971 में हुआ था। भारत पाकिस्तान के युद्ध, बांग्लादेश स्वतंत्रता संग्राम के समय में युद्ध हुआ, उसमें आईएनएस विक्रांत ने बहुत ही प्रबल भूमिका निभाया। देखिए हुआ क्या कि उन्नीस सौ आ गया 1971 की बात। 1971 में भारत पाकिस्तान के बीच युद्ध के दौरान पाकिस्तान की सेना और पाकिस्तान की नेवी और पाकिस्तान की आला कमान आईएनएस विक्रांत के डर से भयक्रांत थे। उनके मन में हमेशा भय था क्योंकि आईएनएस विक्रांत अकेले पाकिस्तानी नेवी पर कब्जा कर सकता था और हमला अकेले कर सकता था। इसीलिए आईएनएस विक्रांत को अपने रास्तों से हटाने का प्लान पाकिस्तान ने सोचा। इसने सोचा कि हम आईएनएस विक्रांत को युद्ध से पहले इसको तबाह कर दे, खत्म कर दे, और इसके लिए अमेरिका से लिए गए पनडुब्बी जहाज गाजी को लगाया, पीएनएस गाजी को। पाकिस्तान का अमेरिका से लिया गया पनडुब्बी था पीएनएस गाजी। पीएनएस गाजी को लगाया कि विक्रांत को तबाह करो, परंतु indian navy को उसके इस छुपे हुए साजिश की जानकारी मिल गई और 2 दिन के अंदर में भारतीय नेवी ने अपना रूप बदल लिया। और पाकिस्तान को यह मालूम था विशाखापट्टनम के शिपयार्ड पर आईएनएस विक्रांत लगा हुआ है। ठीक है, समझ गए कहां? विशाखापट्टनम के। और वहां पे अपने गाजी पनडुब्बी को भेज दिया उसको तबाह करने के लिए। ठीक है, भारत indian navy ने इस साजिश को समझते हुए आईएनएस विक्रांत के स्थान को चेंज कर दिया और उसके जगह पर आईएनएस राजपूत को रख दिया, एक और हमारे देश के सबमरीन आईएनएस राजपूत को, ताकि चकमा दिया जा सके। और उसका नेम प्लेट भी बदल दिया गया, आईएनएस राजपूत का ही नाम आईएनएस विक्रांत कर दिया गया ताकि वो फंस जाए साजिश में। और जब वो गाजी पहुंच गया, पीएनएस गाजी विशाखापट्टनम के एरिया में, तो पीछे से आईएनएस विक्रांत उसको घेर लिया और उसी विशाखापत्तनम के समुद्र में उसका अस्त कर दिया, तबाही कर दिया। जो इंडिया को तबाह करने पहुंचा उसको आईएनएस विक्रांत ने ही तबाह कर दिया, जिसको तबाह करने पीएनएस गाजी आया उसको खुद आईएनएस विक्रांत ने कर दिया। तो ये काम हमारे 1971 के पा, भारत पाकिस्तान युद्ध में आईएनएस विक्रांत ने सफल तरीके से कर चुका है। लेकिन आईएनएस विक्रांत को उन्नीस सौ संतानवे, ध्यान से देखिए, उन्नीस सौ संतानवे के आईएनएस विक्रांत को उन्नीस सौ संतानवे में भारत से रिटायर्ड घोषित कर दिया गया, रिटायर्ड कर दिया गया, भारतीय नेवी से, indian navy से इसको रिटायर कर दिया गया। तो आईएनएस विक्रांत एक तरह से भारत से, indian navy से अलग हो गया। परंतु पुनः एक तरह से कहा जाए तो 2022 में आईएनएस विक्रांत का पुनर्जन्म हुआ है। फिर से आईएनएस विक्रांत आ गया पहले से विकराल रूप में। अब इसीलिए पाकिस्तान और चाइना का धड़कन बहुत तेज हो गया है, क्योंकि देखिए उस समय की मारक क्षमता से भरमार भारत का आईएनएस विक्रांत आज का कैसा है, विकराल रूप है, दुश्मनों पर काल है, इतना लंबा चौड़ा, देखने वाली बात है। इसकी चौड़ाई देखिए बासठ मीटर, बासठ मीटर समझते हैं, लगभग 200 फीट। और इसकी लंबाई, इसकी लंबाई तो दो सौ बासठ मीटर है, चौड़ाई कितना बासठ और लंबाई दो सौ बासठ। ये लगभग दो गो फुटबॉल मैदान के बराबर अकेला आईएनएस विक्रांत है। और इस पर एक ही समय में, एक ही समय में लगभग तीस, तीस बड़े एयरक्राफ्ट तैनात किए जा सकते हैं। कौन सा एयरक्राफ्ट? जैसे मिग 29 के फाइटर जेट, यहां तक कि भारत में निर्मित तेजस वायुयान को भी इस पर 30 एयरक्राफ्ट को एक बार में इस पे रखा जा सकता है। इतनी बड़ी एयरक्राफ्ट, इतनी बड़ी एयरक्राफ्ट कैरियर है हमारे देश का आईएनएस विक्रांत। और यह सबसे बड़ी उपलब्धि मेकिंग इंडिया का है, जो स्वदेशी छिहत्तर परसेंट स्वदेशी उपकरण से बना हुआ है। आईएनएस विक्रांत में लगभग छिहत्तर परसेंट स्वदेशी उपकरण लगा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद इस पर 450 किलोमीटर तक मारक क्षमता वाले ब्रह्मोस्त्र मिसाइल को भी तैनात किया गया है। सोचिए कितना डेंजरस है। इसलिए भारत और पाकिस्तान और चाइना का भी धड़कन तेज हो चुका है इसके केवल आ जाने से। इसमें 2200 कंपार्टमेंट है। देखिए यहां ध्यान से, ये आईएनएस विक्रांत का एयरक्राफ्ट कैरियर सेंटर है और उसके नीचे इस सब में कंपार्टमेंट बना हुआ है, रूम, कमरा, और जिसमें 2200 कमरे हैं, 2200 कंपार्टमेंट है। समझने वाली बात है, जिसके अंदर में जिम भी है, होटल भी है, रेस्टोरेंट भी है। इतनी बड़ी भारत का एक समझ लेना है कि सीधा सीधा ये एक बड़ा सा शहर है भारत का आईएनएस विक्रांत। और इसमें एक बार में 1600 से भी अधिक जवानों को ले जाया जा सकता है। indian navy को 1600 से भी अधिक ये एक बार में ले जाने की क्षमता रखता है। और यह 20,000 करोड़ की लागत से बना है। कितनी? 20,000 करोड़ की लागत लगा है इसकी बनाने में। और इसकी अधिकतम चाल 51 किलोमीटर प्रति घंटा है, 51 केएम प्रति आवर। एंड अगर नॉटिकल माइल में बोला जाए तो 28 नॉटिकल माइल है इसकी अधिकतम वेग, ठीक है। इसके एक और पॉइंट जो बेस्ट पॉइंट इसे आईएनएस विक्रांत को सबसे महत्वपूर्ण बनाता है, वो मेरा सबसे अगला पॉइंट है। देखिए इसमें क्या है, इस युद्धपोत, युद्धपोत पर 88 मेगावाट की बिजली की 4 गैस टरबाइन लगी है। 88 मेगावाट बिजली की चार, चार चार लगा हुआ है, ऐसा मतलब पूरा युद्धपोत को अकेले बिजली दे सकता है, खुद क्षमता इतना है इस युद्धपोत में, ठीक है। तो I S, INS Vikrant हमारे देश के लिए सबसे अच्छे क्षमतावान एयर, एयरक्राफ्ट कैरियर माना जाता है, ठीक है। इसी के साथ इस वीडियो का समाप्त करते हैं। Thank you for watching.